नमस्कार दोस्तों, स्वागत है shomus biology की और एक हेल्थ कंसर्न वीडियो में। आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं एक सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज जो कि gonorrhea. Gonorrhea क्यों होता है, कारण क्या है gonorrhea होने की, इन्फेक्टिव एजेंट क्या है, बात करेंगे gonorrhea के सिम्टम के बारे में, ये भी बात करेंगे gonorrhea के Diagnosis कैसे करना है और gonorrhea के treatment प्लान हमारे सामने कौन कौन सी प्लान्स है। सारे के सारे सवालों के जवाब आपको इस वीडियो में मिलेगा, क्योंकि ये सारे सवालों के जवाब देना इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये टबू टॉपिक है और लोग खुल के बात नहीं करना चाहते, इसीलिए इस वीडियो को अंत तक जरूर देखना। तो पहली चीज बता देते हैं कि gonorrhea की कॉज क्या है, कारण क्या है gonorrhea के। Gonorrhea एक बैक्टीरियल इन्फेक्शन है और ये इन्फेक्शन जो बैक्टीरिया करता है उसका नाम है निजेरिया गोनोरी। ये जो निजेरिया गोनोरी है ये ट्रांसमिट होता है वाया सेक्सुअल इंटरकोर्स, तो वो वेजाइनल सेक्स से ट्रांसमिट होता है, ओरल सेक्स से भी ट्रांसमिट होता है, एनल सेक्स से भी ट्रांसमिट होता है। अलग अलग प्रकार के जो सेक्स मोड है, हर एक मोड से ही एक इंसान से दूसरे इंसान के शरीर में ये ट्रांसफर होगा, be it in the same gender और be it in the different opposite gender, दोनों केसेस में ये ट्रांसफर होता है। और उसके अलावा और एक केस है जहां पे gonorrhea हो सकता है जो कि ड्यूरिंग चाइल्ड बर्थ, अगर मदर में gonorrhea इन्फेक्शन है तो ड्यूरिंग चाइल्ड बर्थ, चाइल्ड की जन, जन्म लेने से टाइम जब during natural way of child birth होता है, not not the C section type but natural mode, क्योंकि उस जगह पे एक्सपोजर होता है न्यूबॉर्न बेबी का, तो उसमें भी वो बैक्टीरिया आ जाता है, वहां पे भी इन्फेक्शन होता है, क्योंकि एट द वेरी बिगिनिंग यहाँ पे उनका जो इम्यून सिस्टम है कम कमजोर रहता है, तो at that moment they get this infection. तो वहां से ये दो प्रकार होता है, एक तो सेक्सुअल ट्रांसमिशन और एक चाइल्ड बर्थ के टाइम पे मदर से बेबी में ट्रांसमिशन। ये दो प्रकार कारण में gonorrhea होता है। अब बात करते हैं निजेरिया गोनोरी जो इन्फेक्शन है, gonorrhea जो डिजीज है, बीमारी है, इसके सिम्टम क्या है। Gonorrhea का सिम्टम के बारे में बात करें तो दो अलग अलग प्रकार के सिम्टम हम बताएंगे आपको। एक तो सिम्टम पुरुषों में, symptoms in men and symptoms in women. अब symptoms in men और वुमेन दोनों में कुछ कॉमन symptoms हैं, जैसे कि पेन फुल यूरिनेशन। जब आप बाथरूम जाओगे यूरिनेशन के टाइम बहुत दर्द होगा, और सिर्फ दर्द ही नहीं होगा, उसके साथ साथ जो डिस्चार्ज आएगा, राइट। तो यूरिन के साथ साथ एक डिस्चार्ज जो कि पस के तरह दिखता है, ऑफ वाइट, वो डिस्चार्ज आएगा दोनों में ही, in men as well as in women. अब उसके साथ साथ महिलाओं में क्या होता है, ब्लीडिंग भी होता है। ब्लीडिंग नॉर्मली पीरियड के टाइम ब्लीडिंग होना तो लाजमी है, मगर beyond that time in between period भी ब्लीडिंग दिखाई देगा आपको। और उसके साथ साथ महिलाओं में जो होता है वो पेल्विक पेन, जो पेल्विक एरिया होता है टोटल, वहां पे दर्द होना स्टार्ट होता है। और पुरुषों की बात करें तो यहाँ पे टेस्टिकल्स में भी दर्द होता है, तो वो एक्स्ट्रा एक पार्ट है जो कि पुरुषों में देखा जाता है। तो ये लगभग कॉमन सिम्टम्स ऑफ gonorrhea है। एक चीज याद रखना कि जब gonorrhea होता है तो कई दफा gonorrhea के साथ साथ और इन्फेक्शंस भी रहता है, जैसे कि क्लैमाइडिया की इन्फेक्शन भी बहुत कॉमन है अलॉन्ग विद gonorrhea. तो ये डुअल इन्फेक्शन चलता रहता है। इसीलिए जब gonorrhea के treatment प्रोटोकॉल डिजाइन किया जाता है तो ऐसे डिजाइन किया जाता है ताकि वो दोनों प्रकार के इन्फेक्शन को ही। और एक चीज बता दें कि सिम्टम के बारे में कि ये तो डायरेक्ट सिम्टम हो गया कि जगह में इन्फेक्शन है वहीं से सिम्टम है। अपार्ट फ्रॉम दैट अगर एनल सेक्स के चलते ये gonorrhea ट्रांसमिट होता है डोनर से रेसिपिएंट में, तो वहां पे एनल एरिया में भी दर्द होना, वहां से भी ब्लीडिंग, खून निकलना, ये सारी चीज हो सकता है। Apart from that joint pain हो सकता है, बॉडी में रैश हो सकता है, ये सारे सिम्टम भी इसके साथ होता है। कहीं दफा ओरल सेक्स के चलते अगर ये होता है तो वहां पे सोर थ्रोट होता है, थ्रोट इन्फेक्शन होता है, गले में भी दर्द रहता है। तो ये सारे सारे अलग अलग प्रकार के symptoms हैं जो दोनों में ही हो सकता है, महिलाओं में, पुरुषों में। अब बात करते हैं कि gonorrhea की Diagnosis क्या है। देखो, gonorrhea को टेस्ट करने के लिए अलग अलग प्रोसेस है। तीन प्रोसेस के बारे में यहाँ पे बात करेंगे। एक तो न्यूक्लिक एसिड की टेस्ट के बारे में बात करेंगे जिसको नैट टेस्ट बोला जाता है, nucleic acid amplification test, N A A T. Nucleic acid मतलब डीएनए आरएनए, जो भी न्यूक्लिक एसिड हो उस बैक्टीरिया में, तो उसको हम टेस्ट करते हैं, जांच करते हैं, राइट। तो उसको जांच किया जाता है। तो नैट बहुत ही सेंसिटिव टेस्ट होता है और सबसे बढ़िया टेस्ट माना जाता है gonorrhea को शनाख्त करने के लिए। तो ये सबसे महत्वपूर्ण टेस्ट है। अपार्ट फ्रॉम दैट अगर बहुत जल्दी से हमें जांच करना है तो वहां पे हम एक ग्राम स्टेनिंग करके देख सकते हैं, और ये पुरुषों के लिए ज़्यादा एप्लीकेबल है क्योंकि वहाँ पे जो यूरिन होता है, यूरिन सैंपल्स ले सकते हैं, या फिर जो डिस्चार्ज आता है यूरिनेशन के टाइम पे, जो ऑफ वाइट डिस्चार्ज, उसको लेकर स्लाइड में डाल के वहाँ पे कवर स्लिप लगा के देखा जाता है, और ग्राम स्टेनिंग करके फिक्स करके भी ग्राम स्टेनिंग करके भी देखा जाता है। मेरे पास एग्जाम्पल एक स्लाइड है gonorrhea का, बोथ एक सैंपल से लिया हुआ और एक कल्चर से लिया हुआ। मैं दोनों को ही यहाँ पे ऐड करने की कोशिश करूंगा, यहाँ पे ऐड कर दूंगा। आप देख सकते हो कि कैसे दिखता है अंडर माइक्रोस्कोप, वो, वो देख के पता चल जाता है कि ये निजेरिया गोनोरी है, तो वो बैक्टीरिया की आइडेंटिफिकेशन हो सकता है। मगर ये पुरुषों में ज़्यादा अच्छे तरीके से होता है। ग्राम स्टेन जो है महिलाओं में नहीं किया जाता, महिलाओं के डिस्चार्ज में उतना नहीं रहता है कि जहाँ से आप ग्राम स्टेन करके उसको समझ पाओ। सेकेंड थिंग ये भी होता है कि अगर एनल सैंपल्स हैं वहां से भी लेके हम ग्राम स्टेन नहीं करते। अगर ग्राम स्टेन करना है तो पुरुषों में ही करना है ज़्यादातर केसेस में, और वहां पे भी सैंपल्स जो है वो यूरेथ्रा से लिया जाता है, उसी को जो डिस्चार्ज है उसी को लेके किया जाता है। अब अपार्ट फ्रॉम दैट जो और एक टेक्निक है वो है कल्चर टेक्निक, और ये एक वेल एस्टैब्लिश्ड टेक्निक है जहां पे बैक्टीरियल कल्चर किया जाता है और कल्चर से पता चल जाएगा कि gonorrhea है या नहीं। मगर कल्चर करने में थोड़ा टाइम लगता है, तो अगर ऐसा हो इन्फेक्शन नॉर्मल है, अब उससे डिसेमिनेटेड हो सकता है, इन्फेक्शन स्प्रेड हो सकता है, तो ऐसा सिचुएशन आ जाता है, तो जल्दी से जल्दी टेस्ट करके पता करना है तो ग्राम स्टेन करके हम देखते हैं। और अगर ऐसा है कि हमारे हाथ में टाइम है, वक्त बचा है, तो वहाँ पे ग्राम स्टेन नहीं, हम वहाँ पे सिंपली कल्चर करेंगे, नेट करेंगे या कल्चर करेंगे। नेट अवेलेबल नहीं है तो कल्चर, तो कल्चर करना इसलिए इंपॉर्टेंट होता है कि कल्चर में ना तो सिर्फ हम बैक्टीरिया को ग्रो करेंगे, मगर बैक्टीरिया को अलग अलग एंटीबायोटिक दे के हम टेस्ट भी कर लेंगे कौन से एंटीबायोटिक से बैक्टीरिया मर रहा है, कौन से एंटीबायोटिक से नहीं मर रहा है। जो सारे एंटीबायोटिक से बैक्टीरिया मर रहा है हम treatment में वही एंटीबायोटिक लाएंगे। अदरवाइज ऐसा ये जो निजेरिया gonorrhea है ये रेजिस्टेंट हो सकता है अलग अलग एंटीबायोटिक से, तो वो एंटीबायोटिक देने से फायदा कुछ नहीं होगा। तो that is why culture test is very very much required. और कल्चर कहाँ से किया जाता है? बेसिकली दो प्रकार के सैंपल मिलेगा कल्चर में भी, आप देख सकते हो। डायरेक्टली जो डिस्चार्ज है वहां से ले सकते हो आप, यूरिन से भी ले सकते हो, या फिर आप स्वाब ले सकते हो। जिस जगह पे इन्फेक्शन है, अगर ओरली है वहां से, एनल एरिया में वहां से, तो स्वाब कलेक्ट करके उसको भी कल्चर किया जा सकता है। मगर याद रखना है कि एनल एरिया को अवॉइड इसलिए करते हैं क्योंकि वहां पे नॉर्मली बहुत सारे बैक्टीरिया होते हैं, तो अपार्ट फ्रॉम निजेरिया gonorrhea अलग अलग बैक्टीरिया कॉलोनी, ज्यादा कॉलोनीज आ जाते हैं, तो वहां पे थोड़ा टाइम ज्यादा लग जाता है प्योर कल्चर आइसोलेशन करने में। और बाकी जगह से करते हैं तो मतलब डायरेक्ट स्वाब से करते हैं तो वहाँ पे निजेरिया gonorrhea बहुत डोमिनेटेंट होता है, तो वो तो कल्चर में दिख जाता है। तो ये दो डिफरेंस है इन टर्म्स ऑफ Diagnosis, और डिपेंडिंग अपॉन रिक्वायरमेंट क्या चाहिए कब चाहिए उस हिसाब से किया जाता है। अब बात करते हैं कि gonorrhea की treatment क्या है। देखो gonorrhea का treatment जो प्रोटोकॉल है, मैं ये खुद का कहना नहीं है, सीडीसी का जो मॉडर्न प्रोटोकॉल है उस हिसाब से ना ये कॉम्बिनेशन थेरेपी बोला गया है। दो एंटीबायोटिक के नाम यहाँ पे है, एक सेफ्ट्राक्सोन है और एक एजिथ्रोमाइसिन है। हर एक को एजिथ्रोमाइसिन पता है, आ, वो कोविड टाइम से बहुत फेमस हो चुका है। तो azithromycin as a oral antibiotic दिया जाता है खाने के लिए, और सेफ्ट्राक्सोन जो है उसको इंजेक्शन के तौर पे दिया जाता है। दोनों एक साथ दिया इसलिए जाता है क्योंकि वो प्रॉपरली उसका डोजेज इस हिसाब से सेट किया गया है कि वो ये डिजीज का जो symptoms उसको भी मैनेज करे और डुअल इन्फेक्शन को मैनेज कर सकता है। क्योंकि देखो जनरली मैंने आपको बताया कि बहुत से लोगों में जिनमें gonorrhea इन्फेक्शन है, निजेरिया gonorrhea बैक्टीरिया की इन्फेक्शन है, उनमें क्लैमाइडिया भी है। तो दो प्रकार की इन्फेक्शन को एक साथ टैकल करने के लिए दो एंटीबायोटिक्स दिया जाता है, सेफ्ट्रियाक्सोन इंजेक्शन फॉर्मेट में और एजिथ्रोमाइसिन ओरल टैबलेट फॉर्मेट में। तो उससे आपका जो है gonorrhea की ये प्रोसेस जो है कंप्लीट रहेगा। और ये treatment चलेगा, treatment प्रोटोकॉल एंड होने के बाद, मैं एग्जैक्ट प्रोटोकॉल नहीं इसलिए कहूंगा क्योंकि you need to visit a doctor to get it, but beyond that time protocol हो गया, जो एंटीबायोटिक treatment हो गया, उसके बाद ना रीटेस्ट किया जाता है। रीटेस्ट कैसे कितना किया जाता है? जनरली विद इन टू मंथ्स, दो महीने के अंदर आपको फिर से एक बार टेस्ट करना है। और आपको सिर्फ नहीं, अगर आप मल्टीपल सेक्स पार्टनर है तो हर एक को टेस्ट करना है, और सिंगल सेक्स पार्टनर सेक्सुअल पार्टनर है तो उनके, उनको भी टेस्ट करना है, दोनों को ही टेस्ट करना है एक साथ। तो उसके बाद पता चलेगा कि फिर से वो ठीक हुआ है या फिर नहीं। अगर नहीं हुआ है तो फिर से एंटीबायोटिक की जो कोर्स है फिर से स्टार्ट होगा और डोजेज उस हिसाब से मॉड्यूलेट किया जाएगा।
स्पेसिफिकली जो एमडी माइक्रोबायोलॉजी है उनके पास जाना चाहिए। अगर आपको gonorrhea इन्फेक्शन हो चुका है किसी कारण तो you should visit MD microbiology, right, क्योंकि एमडी माइक्रोबायोलॉजिस्ट आपको जो जिस तरीके से एंटीबायोटिक के treatment चाहिए यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत क्रूशियल है। Diagnosis आसान है, आपको नेट टेस्ट से पता चल जाएगा, वो हो जाएगा, मगर जो किस हिसाब से डोजेस देना है, एंटीबायोटिक किस हिसाब से लेना है, वो चीज़ जानने के लिए ना एमडी माइक्रोबायोलॉजी ऐसे ही किसी के पास आपको जाना है, विजिट करना है, वो आपको उस चीज़ के लिए प्रॉपर जो है गाइडेंस दे पाएंगे। तो अगर आपको या फिर किसी भी आपके परिचय के लोगों में gonorrhea है तो उसको ऐसे ऐसे जैसे बैक्टीरियल इन्फेक्शन, अगर हम, हम हमको स्ट्रेप्टोकॉकस की इन्फेक्शन होता है यहाँ पे, वो भी एक कॉकस राउंड सर्कुलर बैक्टीरिया है, तो हम हर को बोल स्ट्रेप स्ट्रेप थ्रोट हुआ है, स्ट्रेप्टोकॉकस इन्फेक्शन है, वो ठीक हो जाएगा। और gonorrhea का होता है वो भी एक सर्कुलर बैक्टीरिया है, राउंड बैक्टीरिया, और वहाँ पे बात यह होता है वो बोल नहीं थे क्योंकि that is related to sexually transmitted disease, मगर वहाँ पे ना एक टबू रहता है, टबू से देर मत कर लेना, क्योंकि आ, ये जो टाइप ऑफ बैक्टीरिया है ना, ये बहुत खतरनाक बैक्टीरिया होते हैं, ठीक है। तो इसलिए इस बैक्टीरिया से फाइट करना बहुत इंपॉर्टेंट है, इस जल्दी Diagnosis बहुत इंपॉर्टेंट है, वो चीज़ करना, ठीक है। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ, कलीग के साथ, सब्सक्राइब करना इस चैनल को ताकि ऐसे वीडियो आपको मिलता रहे। Thank you, bye.